Hello everyone, welcome to Shiksha Vidhi. चलिए बच्चे, आज अपना सेट सिक्स है डिस्कशन में, सिक्सटीन ऑफ अगस्त की लास्ट शिफ्ट। देखते हैं इसमें कुछ कैसे क्वेश्चन आए हैं, इजी टफ जो भी कैटेगरी हम सारा देखेंगे, इंक्लूडिंग डीआई। कंप्लीट डिस्कशन करना है एज वी टोल्ड अर्लियर, और आ, हमें डिटेल्ड एनालिसिस देखना है कि अगर फर्दर क्वेश्चन बनता है तो कैसे करना है। Find the difference between the square of the greatest and smallest value of p if the number is divisible by three. Three की डिविजिबिलिटी सम ऑफ डिजिट पे काम करती है। तीन और छह तो हटा दो, ये ऑलरेडी डिविजिबल है। पांच और दो का जोड़ सात, सात प्लस पी, ये जो भी सम आएगा this sum must be a multiple of three. तो आपने कहा स्मॉलेस्ट वैल्यू सात के बाद जो बन सकती है वो नौ बन सकती है। इन that condition P का मान कितना बन जाएगा, टू। तो आपने कहा ठीक है, स्मॉलेस्ट वैल्यू मुझे मिल गई, कितनी आई, टू। लार्जेस्ट बात करता हूं, किसी भी डिजिट का जो मैक्सिमा वैल्यू होता है वो नाइन होता है। अगर नाइन रख के देखो तो सिक्सटीन बनता है, इससे बड़ा हो नहीं सकता। सिक्सटीन से पिछला मल्टीपल क्या है, फिफ्टीन। तो ठीक है, आप कहेंगे ऐसी बात है तो p का मान कितना होना चाहिए, एट होना चाहिए। तो p का हाईएस्ट पॉसिबल वैल्यू एट आया, लोवेस्ट पॉसिबल वैल्यू कितना आया, टू। तो ये सिक्सटी फोर माइनस फोर कितना आंसर आ जाएगा बेटा, आप बताएं, सिक्सटी, राइट। चलिए इसमें कुछ खास बात थी नहीं। The area of a square is this much. The breadth of a rectangle is one third of the side of a square and length is two time of the breadth. एक रेक्टेंगल है, उसके डायमेंशन को कुछ कोडेड किया गया है। What is the cost of leveling the park 15 per meter square? Per meter square नहीं कह दिया कि ये एरिया वाइज कॉस्ट है, ठीक है। ये एरिया है, ये ऑलमोस्ट सबको पता होगा, 42 का ये स्क्वायर है। इसका मतलब स्क्वायर की जो साइड है वो कितनी है, 42। इसका वन थर्ड कितना होगा बेटा, 14। ये ब्रेड्थ, इसका ट्वाइस एटी ट्वेंटी एट, ये लेंथ। तो 28 into eighteen length into breadth, ये एरिया है, इंटू कितना करते बेटा, 15। 15 का मतलब 5 इंटू थ्री। आपने कहा जी ठीक है, ये बन गया 70। 28 और 3 की मल्टीप्लाई चौरासी इंटू सत्तर, जीरो एज it is आनी है, सात चौके अट्ठाईस, सात आठ छप्पन और दो अट्ठावन, five eight eight zero rupees, it is the final cost. चलिए इसमें कुछ खास बात नहीं थी, ये कुछ करने लायक क्वेश्चन है नहीं। I think आप कर लेंगे आराम से। टेन थर्टी का वैल्यू कितना होता है बेटा, one divide by root three. Sine ninety कितना होता है, वन, कोट सिक्सटी कितना होता है, one divide by root three, ठीक है। साइन थर्टी कितना होता है, one by two, cos forty five कितना है, one by root two. Just value compute करनी है, आप इजीली कर लेना बेटा, इसमें कुछ खास दम वाली बात नहीं है क्वेश्चन में। इसने कहा find the by what percent total number of boys in art stream more than total number of boys in science stream. ये पूरा का पूरा आर्ट स्ट्रीम बॉयज डाटा है, ये साइंस स्ट्रीम बॉयज डाटा है, इनको निकालते हैं। चार और चार आठ, आठ और चार बारह, बारह और तीन पंद्रह और तीन अट्ठारह, यानी एक सौ अस्सी तो यहीं से बन गया। अब देखो आठ और दो दस और पांच पंद्रह और नौ चौबीस और छः तीस। आपने कहा जी ठीक है, साइंस स्ट्रीम का देखते हैं, आर्ट का आंसर आपको मिल चुका है दो सौ दस। साइंस में लिखा हुआ है चार चार आठ और तीन ग्यारह और चार पंद्रह और तीन अट्ठारह, चलिए वन एटी बन गया। आठ और दो दस और दस बीस, तो यहाँ से कितना बना दो सौ, यानी बीस रेशियो इक्कीस, तो कितना ज़्यादा है, एक ज़्यादा है बीस से। खैर ये बना बताई बात है, पाँच परसेंट ज़्यादा होगा। चलिए ये भी नॉर्मल सा क्वेश्चन था। The fourth proportion to twelve eighteen and six is the same as third proportion to K and six. देखो ट्वेल्व और एटीन का जो रिलेशन है, थोड़ा इजीली लिखता हूँ, ट्वेल्व और एटीन का जो रिलेशन है वही रिलेशन सिक्स का किसी के साथ है, कोई फोर्थ प्रोपोर्शन है इनका। तो आपने कहा जी अगर ये डेटा हाफ है तो ये डेटा भी कितना होगा, हाफ होगा, मतलब ये नाइन आएगा। इसने कहा के और सिक्स का थर्ड प्रोपोर्शनल भी सेम ही है, तो ये नाइन ही आएगा। आपने कहा ये अगर टू रेशियो थ्री में डेटा है तो ये भी कितने में होना चाहिए, टू रेशियो थ्री में, यानी ये वैल्यू कितनी आएगी आपकी, फोर आएगी, तो के की वेटेज कितनी आएगी, फोर। कुछ लोग इसको फॉर्मूला बना के करते हैं, वो मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, ना ही मुझे आता। ओके, सिंपल सा बेसिक कंसेप्ट है, प्रोपोर्शन का एक ही मतलब है। अगर मैं चार नंबर लिखता हूँ ए डिवाइड बाई बी बराबर है सी डिवाइड बाई बी, तो जो रिलेशन यहाँ पे है वही रिलेशन यहाँ पे है, ये आप ऐसे भी सेटिस्फाई करवा सकते हैं, ठीक है ना। ये स्ट्रेट अवे बात है। ये फोर्थ होता है, ये थर्ड होता है, ये सेकंड होता है, ये फर्स्ट होता है। अगर मैं ए डिवाइड बाई बी बराबर है B divide by C, continued proportion बना दूँ तो सब जानते हैं मीन कहलाता है। इतनी सी बात है बस। If a number first increased by fifteen percent then reduced by fifteen percent तो कितना बन जाता है सेवन एटी टू। नंबर कितना है सौ, पंद्रह बढ़ाएंगे तो एक सौ पंद्रह बटे सौ और पंद्रह घटाएंगे तो एटी फाइव बाई हंड्रेड। ऐसा करने पर वो कितना बन जाता है सेवन एटी टू। सक्सेसिव चेंज है बेटा। ये कट गया, पाँच से कट करो तेईस पे, पाँच से कट करो बीस पे, पाँच से कट करो सत्रह पे, पाँच से कट करो चार पे, सत्रह से कट करना, सत्रह चौके अड़सठ चालीस, तीन से कट हो जाएगा, तेईस से कट हो जाएगा दो पे, आठ, एक यूनिट आठ है, सौ यूनिट कितनी होगी आठ सौ, वो नंबर आठ सौ है। अब इसको इंक्रीज, हाँ फर्स्ट रिड्यूस करना है पच्चीस परसेंट, एक बटे चार कट करो तीन बटे चार रह जाएगा, फिर पच्चीस बढ़ाओ पाँच बटे चार हो जाएगा, फिर बीस घटाना है एक बटे पाँच यानी कि चार बटे पाँच रह जाएगा। तो ये डाटा तो यहीं उड़ गया। तीन बटे चार का मतलब चार दूनी आठ, तीन दूनी छः, तो वैल्यू कितनी है छः सौ। ये राइट आंसर है, ठीक है। In triangle ABC DE is parallel to AB. पहले तो ये डायग्राम जो कहना चाहता है वही बनाते हैं। सेगमेंट क्या है ए बी, इसके पैरेलल सेगमेंट क्या है बेटा डी ई। पैरेललिटी आने पर सिमिलैरिटी बोल दें या बीपीटी बोल दें, दोनों ही इंप्लीमेंटेशन में आ जाती हैं, ठीक है। ए डी का मान कितना है बेटा x minus three, complete A C कितना बताया टू एक्स, टू एक्स में से हटाओ ये बन जाएगा x plus three, C D का लेंथ।
E B x minus two है, ये पूरा लेंथ कितना है टू एक्स प्लस थ्री, इसमें से माइनस करो two x plus three minus minus हो जाएगा तो ये बन जाएगा एक्स प्लस फाइव। अब as per BPT x plus three divide by x minus three, basic proportionality theorem या थेलेस थ्योरम कह लो आप उसे। इक्वल सेगमेंट में टूटेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं बेटा, ये बनेगा एक्स स्क्वायर प्लस का तीन माइनस का दो प्लस एक्स माइनस सिक्स, इधर क्या बन जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस का पाँच माइनस का तीन यानी दो एक्स माइनस पंद्रह, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट गया, एक बच गया एक्स और ये बच गया नौ, एक्स की वेटेज कितनी आई नौ, यही आपका आंसर है। बीपीटी का स्ट्रेट अवे इंप्लीमेंटेशन था। In a factory there are thirty nine workers who have been categorized into five category on the basis of the range of their daily wages in the multiple of hundred. पहली बात तो ये दो नहीं दो सौ तीन सौ चार सौ ऐसे लिखा हुआ है। It is ensured that daily wages of no worker is exact multiple of hundred. थोड़ी खतरनाक सी बात है, देखो ये किसी का भी सौ नहीं है बेटा, ये मिड में होगा, इसका मतलब ये दो सौ और तीन सौ नहीं हो सकता, तो मिड में होगा तो कितना हो जाएगा ढाई सौ, इधर कितना हो जाएगा साढ़े तीन सौ, इधर कितना हो जाएगा साढ़े चार सौ, इधर हो जाएगा साढ़े पाँच सौ, इधर हो जाएगा साढ़े छः सौ, ठीक है ना। इस तरीके से ये मिड रेंज है। If two manager are engaged to supervise, जिनका डेली है सात सौ से आठ सौ के बीच, यानी एक रेंज और इसने और लगाई सात सौ से आठ सौ, तो ये रेंज कितनी होगी बेटा साढ़े सात सौ की रेंज होगी, दो यहाँ पे है, तो आपको बताना है एवरेज सबका, थर्टी नाइन वर्कर हैं, दो और मिला दिए तो एन की वेटेज कितनी आ गई फोर्टी वन। अब देखो बेसिक तो ये कहता है भाई इस चीज़ की पाँच से गुणा करो, इसकी नौ से करो, इसकी बारह से करो, इसकी ग्यारह से करो, इसकी दो से, इसकी दो से। वो मेरे बस की बात नहीं है, हम में से कई हो सकते हैं बहुत कैलकुलेशन करने वाले, वो कर लेंगे। मैं यहाँ पे हेल्प मांगूंगा डेविएशन की। डेविएशन ने बताया मुझे कि मिनिमा ढाई सौ है और मैक्सिमा साढ़े सात सौ है, एवरेज कहीं ना कहीं इन्हीं के बीच में लाई करेगी, तो मैंने एवरेज को डेविएशन से चार सौ लेट कर लिया। तो पहली वेटेज कितनी है, पहली वेटेज कितनी है ढाई सौ, यानी कम कितनी बेटा डेढ़ सौ कम है पांच वर्कर पे, यानी माइनस के साढ़े सात सौ का डेविएशन है, साढ़े तीन सौ है ना बेटा, पचास का डेविएशन नौ वर्कर पे, नौ पंजे पैंतालीस माइनस का साढ़े चार सौ, ये देखो साढ़े चार सौ और ये चार सौ पचास इंटू बारह, बारह पंजे साठ प्लस का छः सौ, साढ़े पाँच सौ में कितना हो गया डेढ़ सौ इंटू ग्यारह, नहीं पंद्रह इंटू ग्यारह कितना होता है एक सौ पैंसठ, साढ़े छः सौ में कितना हो गया ढाई सौ इंटू दो यानी पाँच सौ, अगले में तीन सौ इंटू दो यानी साढ़े सात सौ, तो ये बन गया बारह सौ और ये छः सौ, तो यहाँ से माइनस छः सौ निकला यानी प्लस का एक हज़ार पचास प्लस में बारह सौ पचास, तो बारह सौ बाईस सौ ये बन गया आपका सात और पाँच बारह, ठीक है बिल्कुल।
बारह सौ पचास, एक सेकंड यहाँ मैंने गड़बड़ कर देना, साढ़े सात सौ, साढ़े तीन सौ इंटू दो सात सौ बनेगा बेटा, तो ये बारह सौ हो जाएगा। ये बन गया बाईस सौ पचास पॉजिटिव डेविएशन है। कितने वर्कर है? इकतालीस का, इकतालीस नहीं चालीस मान लो, नियरेस्ट पूछिए। अब चार से कट करता हूँ तो चार पंजे बीस और छप्पन नियरेस्ट फिफ्टी सिक्स का डेविएशन है। चार सौ में छप्पन प्लस का डेविएशन है, चार सौ छप्पन के आसपास आंसर आना चाहिए, वो क्या हो जाएगा चार सौ पचपन। डेविएशन एक जबरदस्त कंसेप्ट है एवरेज के लिए जो आपको आना चाहिए। चलिए, इसने कहा sine two A plus B और cos two A minus B root three by two है, तो two A plus B divide by two, आप कहेंगे सर ये सिक्सटी की वैल्यू है और two A minus B divide by two ये कितने की वैल्यू है, थर्टी की। ठीक है, तो आप कहेंगे टू ए प्लस बी कितना बन गया वन ट्वेंटी और टू ए माइनस बी कितना बन गया सिक्सटी। यहाँ कितना अंतर है साठ का, दो से डिवाइड कर दो, कितनी वैल्यू आ गई तीस। ये हमेशा छोटे वाली वैल्यू होती है, स्मॉलेस्ट वैल्यू क्या होती है ट्वाइस ऑफ द डिफरेंस। तो ये हमने कह दिया ठीक है, ऐसी बात है जी, कट कर दो इसको, ये तीस बन गया। बी का वेटेज तीस आया तो आराम से निकाल लेंगे, ए का वेटेज कितना आ जाएगा फाइव, तो फोर्टी फाइव माइनस थर्टी, पंद्रह पंद्रह तीन पैंतालीस, साइन पैंतालीस कितना होता है one by root two, right answer. ठीक है, Shopkeeper allows 16% discount on every item. Even after giving discount, he makes a profit of 8%. If 8% discount is given instead of 16% on the MRP of 1800, what will be the profit percent? देखो ना, प्रॉफिट परसेंट पूछा तो मतलब ये तो बेकार है, ये तो टाइम पास के लिए दिया हुआ है। सोलह परसेंट का डिस्काउंट करता है तो आठ का प्रॉफिट होता है, यानी चौरासी वेटेज जो एमआरपी की है वो एक सौ आठ वेटेज है सीपी की, तो एक यूनिट का वैल्यू कितना बन गया एक सौ आठ बटे चौरासी। अगली बार डिस्काउंट कितने का है आठ का, तो बेचे कितने में नाइन्टी टू में। चार से कट करो तेईस पे, चार से कट करो इक्कीस पे, तीन से कट करो छत्तीस पे, तीन से कट करो सात पे, सात तीन इक्कीस, या इधर करना सात पंजे पैंतीस, five and one by seven into twenty three, तेईस पंजे एक सौ पंद्रह, तेईस सात तीन इक्कीस, दो बटे सात, तो सौ से जितना ऊपर वही प्रॉफिट अट्ठारह, और दो बटे सात को अगर लिखना भी चाहें तो पॉइंट टू एट लिख सकते हैं। वन बाई सेवन कितना होता है पॉइंट वन फोर टू पॉइंट टू एट हो जाएगा, तो eighteen point two eight correct up to two decimal, ये राइट आंसर होगा मेरा। ठीक है ना, कैलकुलेशन किस तरीके से करते हैं हमेशा ही मैटर करता है, और मैंने इसका डिटेल नहीं बताया because M R P minus discount C P plus profit ये सबको ही पता है, ठीक है, कोई बताने वाली बात है नहीं। In triangle ABC, D is the mid point of AC, A is the mid point of AB such that AC bisect करेगा BD को। EC किसको बाइसेक्ट करेगा? BD को।
डी मिड पॉइंट है, इसका मिड पॉइंट है डी, ए सी का, ए सी का मिड पॉइंट है डी, ठीक है। ई मिड पॉइंट है ए बी का। कुछ इस प्रकार की जो ई सी है वो बाइसेक्ट करता है इसको किसी पॉइंट एफ पे। अगर ये मीडियन का मिड पॉइंट होगा तो इसका मतलब ये रेशियो हमेशा वन रेशियो टू बनेगी। ए ई कितना है, दो की वैल्यू तीस है, तो पूछा क्या है ई बी, अरे यार बेकार क्वेश्चन है, की वैल्यू कितनी आ गई, पंद्रह आ गई, ठीक है ना। ये मैंने प्रूफ करके क्लास में ऑफलाइन बहुत प्यार से सिखाया हुआ है आपको। कई लोग पता नहीं क्या है M P G, G P G, P G क्या लगाते रहते हैं इसके लिए। अरे सिंपल सी बात है, सिमिलैरिटी का स्टैंडर्ड इंप्लीमेंटेशन है। जो मेरा प्यारा बेटा इस क्लास को देख रहा है, जिसको नहीं पता कि ये क्या चीज़ है, मैं थोड़ा सा उसको प्यार से बता देता हूँ। मिड पॉइंट थ्योरम का एक स्टैंडर्ड इंप्लीमेंटेशन है। बैकग्राउंड अप्रोच क्या है बताता हूँ। ये मीडियन है, ये अलग ट्रायंगल बना रहा हूँ एक, ये मीडियन का मिड पॉइंट है एम, मैंने इसको ज्वाइन करवाया, ठीक है, किसी पॉइंट मान लेते हैं एफ पे जाके मिला। तो अगर मैंने इसके पैरेलल एक लाइन ड्रॉ कर ली तो भाई ये ऑलरेडी मैंने मीडियन कहा और ये मिड पॉइंट है ही, तो ये मिड पॉइंट पे जाके मिलेगी, यानी ये वन रेशियो वन बन जाएगा इतने सेगमेंट के लिए इस ट्रायंगल में। सिमिलर काम अगर मैं देखता हूँ, थोड़ा सा हाईलाइटर यूज करके आपको समझाता हूँ प्यार से। देखो मैं बात करता हूँ इस ट्रायंगल की, इस ट्रायंगल में ये है ही मिड पॉइंट एम और एफ। अगर ये मिड पॉइंट है एम और एफ तो ये रेशियो भी वन रेशियो वन बन गई, तो ये रेशियो वन और पूरी कितनी बन गई टू। ये ऑलवेज होता है बेटा वन रेशियो टू, ठीक है ना, कोई एमपीजी वगैरह का चक्कर नहीं, स्टैंडर्ड क्वेश्चन ध्यान रखना। मीडियन के मिड पॉइंट को जोड़ने वाला सेगमेंट अपोजिट साइड को वन रेशियो टू में तोड़ेगा, ठीक है। चलो इसको देखते हैं क्या करना है इसमें। One by x plus one by y दिया है, एक्स क्यूब वाई क्यूब, इसका बेसिक फॉर्मूला होता है x plus y whole cube minus three x y into x plus y. आप कहेंगे ऑलमोस्ट डेटा है इसको छोड़ के, चलिए इस पे काम करते हैं। इसको ऐड करो, ये बन जाएगा एक्स प्लस वाई डिवाइड में एक्स वाई बराबर है अट्ठारह बटे पाँच। एक्स और वाई कितना था सम में, दो से कट गया नौ पे, तो एक्स वाई की वेटेज कितनी आ गई बेटा पाँच बटे नौ, बस बाकी सब कुछ था। ये दो था, दो का क्यूब कितना हो गया आठ, माइनस में तीन, एक्स वाई कितना बना पाँच बटे नौ, और एक्स प्लस वाई कितना है दो, तीन से कट गया तीन पे, तो ये बनेगा आठ माइनस दस बटे तीन, चौबीस में से दस गया चौदह बटे तीन, ये तो ये आंसर है। और तीन से भाग दो, तीन चौके बारह, चार सही दो बटे तीन, या फिर ये आंसर है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। बोर्ड मास है बेटा, ये खुद से कर लेना, साम दाम दंड भेद है ना, मोक्ष ही संसार है, ये खुद से करो अपना। इसका मेरे पास कोई शॉर्ट ट्रिक्स नहीं होता, to be very honest, BODMAS आपको करना ही पड़ता है, मेरा ये मानना है।
इसने कहा ठीक है, कुछ लंबी सी कहानी दे रखी है, प्रीलिम्स में इसको पढ़ने की जरूरत है नहीं। इसने कहा कि एवरेज प्रोडक्शन बताना है 2008, 9 और 10 का, ठीक है। ए कंपनी का भी, कंपनी ए इस कलर में है, 8 9 10, 4 और 5 9 और 6 15, तो 1500 तो आएगा ही आएगा, प्लस में 60 और 80, 140 और 70, 230, तो कितना बन जाएगा? हाँ हाँ एक सेकंड बेटा, 70 80 150 और 60 210। 3 से कट करना है इस चीज़ को, 3 से कट हो जाएगा 500 पे और 3 से कट हो जाएगा 70 पे, तो 570 इज द राइट आंसर। In a circle with center O, A B and C D are two parallel chords on the same side. देखो ज्योमेट्री सारी क्लास नोट्स में जब हाई लेवल पर पढ़ाई जाती है तो उसका रीजन होता है एक। अपने क्लास के नोट्स उठा के चेक करना, ये जो कुछ टाइम पहले क्वेश्चन आया था मैंने बताया डायरेक्टली 1/3, नॉर्मली ये नहीं मिलता, ठीक है, आपको करवाया हुआ है पूरा प्यार से, आप चेक करना उस चीज़ को। और ये क्वेश्चन भी दो पैरेलल कॉर्ड सेम साइड में होती हैं, ये भी आपके क्लास नोट्स में आपको एज इट इज मिल जाएगा। जिन बैचेज मैंने रिसेंट में ऑफलाइन में ज्योमेट्री खत्म कराई है, चेक कर लेना आपने उठा के। अगर कोई ऐसा स्टूडेंट है जो मुझसे नहीं पढ़ा हुआ तो उसके टीचर ने भी जरूर कराया होगा ये क्वेश्चन, क्योंकि ये one of the vital question है। कोड का बड़ा सिंपल कंसेप्ट है यार, बड़े वाली कोड ऊपर आती है, छोटे वाली कोड नीचे आती है। सर्कल के सेंटर से जो डिस्टेंस लेके आओगे बाइसेक्ट तो हमेशा करेगी ही करेगी, परपेंडिकुलर भी होगी अगर आप सिमेट्रिकल डिस्टेंस लेके आ रहे हैं तो। चलिए ये रेडियस है, ये भी रेडियस है, ये डिस्टेंस दोनों के बीच कितनी बता रखी है, 3, इसको मान लेते हैं एक्स। 18 वाली चीज का सेगमेंट 9 रह गया और 12 वाली का 6 हो गया। तो पाइथागोरस थ्योरम से जो आर स्क्वायर है नीचे वाले ट्रायंगल में, पाइथागोरस थ्योरम से जो आर स्क्वायर है ये नीचे वाले ट्रायंगल में, आप बताओ बेटा ये क्या बनेगा। जो वीडियो देख रहे हैं साथ के साथ रिपीट करो, ये बनेगा x प्लस थ्री का होल स्क्वायर प्लस में 6 का स्क्वायर, और बड़े वाले ट्रायंगल में क्या बनेगा, एक्स स्क्वायर प्लस में 9 का स्क्वायर, ठीक है। इसको खोल लेते हैं, ये बन जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस में 9 प्लस सिक्स एक्स प्लस थर्टी सिक्स बराबर है एक्स स्क्वायर प्लस में 81। ये कैंसिल आउट हो गया। ये देखो 45 और 81, 9 का 5 टाइम, 9 का 9 टाइम, 9 का 4 टाइम बच गया, है एक्स बराबर है 36। देखो मल्टीप्लाई करने का, एडिशन करने का सबका तरीका अपना अपना है, वो आप अपने हिसाब से कर लेना। जजमेंट फास्ट हो तो और भी अच्छा होता है। एक्स की वैल्यू 6 आ गई, तो आप कहेंगे आर स्क्वायर किसके बराबर है बेटा, 6 का स्क्वायर प्लस में 9 का स्क्वायर, इक्यासी प्लस छत्तीस, एक सौ सत्रह का रूट कितना हो जाएगा, नाइन और थर्टीन यानी थ्री अंडर रूट थर्टीन। ये आपका फाइनल आंसर है। रेडियस पूछा है, डायमीटर पूछा तो डबल कर देते इसका। A certain sum amount to this much in 2 year, this much in 3 year at CI compounded annually। भाई सीधी सीधी बात है, CI में जो पिछले साल की अमाउंट है वही आपका प्रिंसिपल होती है। तो ये 3 अमाउंट है, अमाउंट 2 यहाँ प्रिंसिपल की तरह एक्ट कर रही है, 291600। तो एक साल का इंटरेस्ट कितना मिला आपको, 28332, 11 में से 9 गए 2, ठीक है। ये एक साल का इंटरेस्ट है, कितने प्रिंसिपल पे है, 219600 पे, मल्टीप्लाई कर देते हैं 100 से, यहाँ से मुझे रेट मिल जाएगी छः अट्ठे अड़तालीस, तो ये 8% रेट मिल गई। ये जजमेंट थोड़ी सी होनी चाहिए आपके अंदर। ये तीस अट्ठे दो सौ चालीस होता है, उनतीस अट्ठे दो सौ, तो ये बिल्कुल परफेक्ट कटेगा 8 से। अब रेट 8 है, चालीस हजार इंटू आठ इंटू दो, P into R into T by hundred, क्योंकि क्या निकालना है एस आई, सोलह चौके चौंसठ, चौंसठ सौ आपका आंसर आ जाए, ठीक है। तो ये कुछ खास बात थी नहीं, ये डिविजिबिलिटी, अप्रोक्सीमेशन एंड डिवीजन काफी बार सिखाया हुआ है ऑफलाइन के अंदर मैंने, ऑनलाइन भी शायद मेरी वीडियो है कोई, अगर आप सिंप्लीफिकेशन में चेक करेंगे तो मिल जाएगी आपको, नहीं तो कैलकुलेशन का एक सेशन मैं करवा भी देता हूँ, अगर नीड हो तो आप मुझे कमेंट के थ्रू बता देना, अगर कैलकुलेशन आपकी हद से ज़्यादा अच्छी है तो आप मुझे बता सकते हो, ताकि हम उस पर एक सेशन करके थोड़ी सी कम अच्छी करते हैं उन्हें। एक triangle is inscribed with centre O, angle A C B 115 है। देखो आधे यही मार्क आ जाता है। आप में से कईयों ने क्वेश्चन किया होगा पर गलत किया होगा, डायग्राम नहीं बन रहा होगा। भाई ए सी बी कितना है बेटा आपका 115, उसका साफ साफ मतलब है ट्रायंगल ऑब्ट्यूज्ड एंगल है, और अगर आपकी ट्रायंगल ऑब्ट्यूज्ड एंगल हुई तो मैं श्योर, क्या मुझे सिंपल सी बात पता है कि इसका जो सरकम सेंटर होगा वो इससे बाहर लाई करे। हाँ तो यही गलती हो जाती है कि सेंटर को भी अंदर खींच लेते हैं। भाई ऑब्ट्यूज्ड एंगल है, राइट एंगल में सरकम सेंटर हाइपोटेन्यूज के मिड पॉइंट पे होता है, एक्यूट में अंदर, ऑब्ट्यूज से बाहर चला जाता है। तो आपको ये वाला एंगल बताना है। अब देखो इसने माइनर सेगमेंट पर 115 बनाया तो मेजर पर कितना बनाएगा, 180 माइनस हो जाएगा 65, मेजर पर 65 बना तो सेंटर पर इसका डबल 130, तो 50 बचेगा तो 25 इधर और 25 इधर, हो गया पूरा क्वेश्चन सोल्व, ठीक है ना। जजमेंट यार बड़ी सिंपल से छोटे छोटे पॉइंट को SSC यूज करता है, उनको ध्यान रखना चाहिए। The average weight of some student in a group is 156, ये एवरेज हाइट है। 5 स्टूडेंट जिनकी हाइट 160 है, 4 ज्यादा है, 5 स्टूडेंट हैं, तो 20 का डेविएशन दिया सम में, और एवरेज में कितना डेविएशन है 0.8 का, तो इसको 10 कर दूं यहाँ पे, 8 से 2.5 पे कटेगा, 2.5 इंटू दस कितना होगा 25, डेविएटेड एन की वैल्यू कितनी है 25, लेकिन 5 तो बाद में आए हैं, इनिशियली कितने थे 20।
एवरेज के मैंने तीन सेशन YouTube पे डाल रखे हैं, तीनों को बड़े प्यार से देखो, डेविएशन क्या फंडा है समझाया है। थ्री को आसान है ये शिफ्ट की। साइन थर्टी कितना होता है, वन बाई टू, चार बार मल्टीप्लाई कर लो, one by sixteen, cos thirty root three by two, nine by sixteen, ten by sixteen यानी ten by four, right. One by two minus में टू इंटू वन बाई टू यानी one, minus one by two into three plus का three by two, three by two बोल दूं या six by four, sixteen by four, कितना आंसर आ जाएगा, फोर आंसर आ जाएगा। चलो ये सबने कर भी लिया होगा है ना, इसमें कोई ऐसी खास बात थी नहीं। फोर एक्स क्या, x square plus four y square fifty three है, एक्स माइनस टू वाई इतना नेगेटिव चीज़ दे रखी है, नेगेटिव पे जाना है तो कोई दिक्कत नहीं है। इसका अगर होल स्क्वायर करते भी हैं, अगर आपको बेसिक नहीं आता है डायरेक्ट रिजल्ट, तो वो बनेगा क्या, x square plus four y square, वो दे रखा है fifty three minus two a b, और ये वैल्यू पाँच है तो पाँच का स्क्वायर कितना आएगा पच्चीस, माइनस कर देगा माइनस का अट्ठाईस बराबर है माइनस का फोर एक्स वाई, ठीक है। एक्स वाई की वेटेज कितनी आई बेटा सात। ये क्या है, a cube minus b cube, ये क्या होता है, a minus b whole cube plus में नेगेटिव ना, प्लस में थ्री ए, क्योंकि टू मैंने आगे निकाल दिया बेटा, बी इंटू में a minus b two y है। वैल्यू रखते चलो, ये वैल्यू पाँच बताई है, एक्स वाई आपने सात निकाला है, सात दूनी चौदह, पंजे सत्तर तिये दो सौ दस, और पाँच क्यूब कितना होता है एक सौ पच्चीस, पाँच दो और एक तीन और एक तीन, थ्री थ्री फाइव। चलिए सिंप्लीफाइड है, कुछ बहुत ऐसा नहीं कि टफ क्वेश्चन है। A boat can go 27 kilometer upstream and 33 kilometer downstream in 6 hour. In same time 36 kilometer upstream, 22 kilometer downstream. ये भी छः घंटे का काम है। चलिए तो हम देखते हैं ये कोफिशिएंट अगर इस इक्वेशन का ट्वाइस करता हूँ, इसका थ्राइस करता हूँ, तो आप कहेंगे सर ये कोफिशिएंट गायब हो जाएगा, ठीक है, सिर्फ ये वाला बचेगा। इसका ट्वाइस कितना बनता है बेटा चौवन, और थ्राइस कितना बनता है एक सौ आठ, तो यहाँ से यहाँ तक कितना अंतर आ गया, साठ से कर लेते हैं अड़तालीस और छः चौवन का, चौवन किलोमीटर अप स्ट्रीम, ये बारह और ये अठारह, कितना बचेगा छः घंटे में। अप स्ट्रीम स्पीड कितनी आएगी नाइन किलोमीटर पर आवर। नाइन से यहाँ कट करना कितने पे कट जाएगा थ्री आवर्स पे, तो three hours plus thirty three d equal to six hours, ये थ्री बच गया, thirty three down stream is equal to three hours, मतलब डाउन स्ट्रीम स्पीड कितनी है इलेवन किलोमीटर पर आवर। चौवालीस किलोमीटर जाना है चार घंटे, छत्तीस जाना है नौ की स्पीड से चार घंटे, चार प्लस चार कितना हो जाएगा आठ घंटे। राइट आंसर कितना है एट आवर्स।
P minus two Q P Q, अरे यार ये अभी तो सेम क्वेश्चन आया था। चलिए आपका होमवर्क आप खुद से प्लीज करके आंसर कमेंट करना क्वेश्चन नंबर 22 का। देखते हैं कितनों ने सेशन अटेंड किया था, एक्चुअली कमेंट आएंगे उनका पता चलेगा। Ratio of export over import 5 years, ये रेशियोज हैं सारे। एक्सपोर्ट को आगे रखना है, इंपोर्ट को पीछे रखना है, ये आगे रखना है। 4 और 4 8 और 5 13 और 4 17 और 6 23, यानी 2300 तो आएगा ही आएगा। पीछे से लग जाओ 20 और 80 100 150 170, कितना बनेगा 2470। इसको ऊपर रखना है बटे में। अब आ जाए इंपोर्ट पे, ये 300 बेटा है ना, 3 और 3 6 और 4 10 और 4 14 और 5 19, यानी 1900 तो पक्का आएगा। 50 और 80 130 और 20 150 और 50 200 और 80 280, कितना बन जाएगा 2180, दो सौ सैंतालीस रेशियो दो सौ अठारह। एक्सपोर्ट को आगे रखना है, ऐसे ऑप्शन आपको कहीं मिल जाएंगे, एक्सपोर्ट को आगे रखना है। Sameer and Puneet can complete same work in 10 and 15 days, 10 and 15 days respectively. वो असाइन होते हैं 4500 में। After 3 days they involve Ashok, work total 5 दिन में कंप्लीट हुआ, तो अशोक को कितने अमाउंट मिली? देखो 10 और 15, ये कौन है बेटा? समीर है, पुनीत है। आपने कहा जी ऐसा है तो एलसीएम 30 आ गया, वर्क 30 यूनिट का है तो एफिशिएंसी कितनी है? 3 और 2 की, कंबाइंड एफिशिएंसी 5, और काम करते रहे टोटल 5 दिन, तो 25 काम किया इन्होंने। बचा हुआ 5 काम किसने किया? बचा हुआ 5 काम किया अशोक भाई साहब ने। तो बेटा 30 काम करने के कितने रुपए मिलते हैं? 4500। एक काम करने कितने मिले? 150, तो 5 काम करने कितने मिलेंगे? 750। कई लोग काम का टाइम वेस्ट करते हैं, पहले 3 का निकालो फिर 2 का निकालो। अरे भाई अशोक की वेटेज बतानी, इनका 5 दिन का काम हटा दो, बचा हुआ काम अशोक का और पैसा भी काम का। एक ट्रेडर 2 आर्टिकल लेके आया 490 में, पहले को 20% लॉस पर, दूसरे को 16% प्रॉफिट पर, दोनों का सेलिंग प्राइस सेम है। जो 80% यूनिट है CP1 की वो बराबर है 16116 यूनिट CP2 के। CP1 ratio CP2 कितना है? रिवर्स कर देंगे आप इसे, 29 रेशियो 20, तो कुल वेटेज कितनी बनी? 49। उसने बताई 490, एक यूनिट कितनी आ गई? 10, लॉस वाला इधर लिखा हुआ है, इसको बताना है ये कितने का हो जाएगा? 290 का। ठीक है, चलिए एक लास्ट क्वेश्चन है भाई, ये एक्सपेरिमेंट का डाउट आया था मेरे पास, रुचि बेटा आपका, ठीक है ना, इसको देखो एक बार, इसमें क्या कहा गया है। मैंने बताया कि डेविएशन से नहीं हो पा रहा था, चलिए डेविएशन से करते हैं इसको। Average weight of some person in a group is 72 KG, ठीक है भाई, सम है मतलब हमें नहीं पता कितनी है। 5% जिनका एवरेज वेट 66.5 है, इन्होंने ज्वाइन किया, इससे लॉस हुआ हमें 5.4 का।
और पाँच पर्सन है, तो ये सत्ताईस बन जाएगा, ठीक है। ये नेगेटिव है because come weightage आ रही है हमारे पास, कम का आना लॉस होता है। सेवेंटी फाइव मतलब कितना हो गया बेटा, थ्री का लॉस, ये छोड़ के चले गए तो थर्टी नाइन का लॉस यहाँ से हो गया, ट्वेंटी सेवन का लॉस यहाँ, ओवरऑल हम सिक्सटी सिक्स के लॉस में हैं, जिसकी वजह से हमारा माइनस का वन पॉइंट सिक्स फाइव हो गया एवरेज। ऊपर हंड्रेड कर दूँ इसका डेसिमल हटा के, माइनस से माइनस कट गया, ग्यारह से छः पे, ग्यारह से पंद्रह पे, पाँच से बीस पे, पाँच से तीन पे और तीन से दो पे। दो इंटू बीस कितना बना बेटा, चालीस, यानी डेविएटेड एन कितना है, चालीस। अब बताओ गए तेरह लोग आए पाँच लोग, तो डेविएशन में आठ लोग कम भी तो हैं। इनिशियली कितने थे, फोर्टी एट, ठीक है। ये डेविएटेड आंसर है, कुछ खास बात थी नहीं क्वेश्चन के अंदर। चलिए यहाँ तक का सेशन पूरा देखना, अगले सेशन में ऑफलाइन मिल जाएंगे। Till then all the best to all of you, thanks for watching.